Hello everyone, myself doctor Ashish Shrivastava और आज मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं genetics की डीपीपी नंबर 10। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फिर से मैं लेकर आया हूं डीपीपी नंबर 10 में, और ये सभी क्वेश्चंस जो होंगे वो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट पर बेस्ड होंगे। तो आशा करता हूं कि आप पिछली सभी डीपीपीज को प्रैक्टिस कर चुके होंगे और जो भी कंटेंट मैंने इससे पहले डिलीवर्ड किया है, अपने आज के इस डीपीपी लेक्चर के पहले जो भी कंटेंट मैंने आपको डिलीवर्ड किया है, अगर वो आपने बहुत केयरफुली पढ़ा है, अच्छे से पढ़ा है, तो डेफिनेटली आपसे इस डीपीपी में जो भी क्वेश्चंस हैं वो बनने चाहिए। तो स्टार्ट करता हूं मैं अपना पहला क्वेश्चन। आप ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ेंगे, आपके पास टोटल एक मिनट का टाइम यहां पर होता है और उसके अंदर आपको अपना राइट आंसर जो है वो मुझे चैट बॉक्स पर या कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताना है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? When yellow round heterozygous pea plant are self fertilized. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन में येलो राउंड, जिसको मैं लिख सकता हूं इस तरीके से, तो ये एक yellow round heterozygous pea plant है। इसको मैं क्या करने वाला हूं? सेल्फ फर्टिलाइज करने वाला हूं, यानी इसकी मैं सेल्फिंग करने वाला हूं। और आपसे पूछा जा रहा है कि जब मैं इस प्लांट की, जिसका जीनोटाइप है हेटेरोजाइगस फॉर टू कैरेक्टर, तो इससे जो ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस होंगी उन ऑफस्प्रिंग्स में इस पर्टिकुलर जीनोटाइप के ऑफस्प्रिंग्स की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो आपको जल्दी से अपना आंसर मुझे कमेंट बॉक्स पर या चैट बॉक्स पर देना है। अगर आपने आंसर दे दिया है तो मैं आपको राइट आंसर और इसका सही सॉल्यूशन बताने वाला हूं। क्वेश्चन बहुत सिंपल था, इसमें एक हेटेरोजाइगस ऑर्गेनिज्म लिया गया था फॉर द टू कैरेक्टर, जिसकी सेल्फिंग या सेल्फ पॉलिनेशन कराया गया था, और फिर पूछा गया था कि capital R small R capital Y capital Y genotype के इंडिविजुअल की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो हम सभी जानते हैं कि किसी भी किसी भी डाई हाइब्रिड क्रॉस में या किसी भी पॉली हाइब्रिड क्रॉस में अगर आपको एफ टू जनरेशन में किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल के जीनोटाइप की प्रोबेबिलिटी को प्रिडिक्ट करना है तो बहुत आसान होता है, क्योंकि वहां पर हम जानते हैं कि हेटेरोजाइगस पेयर ऑफ अलील आने की जो प्रोबेबिलिटी होती है फ्रॉम हेटेरोजाइगस इंडिविजुअल, अगर आप उसकी सेल्फिंग करते हैं तो वो डेफिनेटली टू बाय फोर होती है। और हम सभी जानते हैं कि होमोजाइगस एलील का पेयर आने की जो प्रोबेबिलिटी होगी फ्रॉम एफ वन सेल्फिंग या एफ वन हेटेरोजाइगस की सेल्फिंग करने पर, तो वो हमेशा वन बाय फोर होती है। आप बस मल्टीप्लिकेशन लॉ ऑफ प्रोबेबिलिटी से सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा टू बाय सिक्सटीन। और अब हम इस क्वेश्चंस के ऑप्शंस की ओर बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन के ऑप्शंस में पहला है नाइन बाय सिक्सटीन, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। थ्री बाय सिक्सटीन भी यहां पर गलत है, क्योंकि एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर सी में साफ साफ दिया जा रहा है टू बाय सिक्सटीन, तो डेफिनेटली जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा वो है टू बाय सिक्सटीन। तो आपने क्या आंसर दिया आप चेक कर सकते हैं। अगर आपका आंसर टू बाय सिक्सटीन आ रहा है तो डेफिनेटली आपने इस क्वेश्चन का मुझे बहुत सही आंसर दिया है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Mendelian dihybrid cross when heterozygous round yellow are self crossed. इस क्वेश्चन में आपसे क्या बोला, बोला जा रहा है कि एक मेंडेलियन डाईहाइब्रिड क्रॉस है जिसमें राउंड येलो, मैं इसको राउंड येलो कह सकता हूं, और ये हेट्रोजाइगस भी है जैसा कि क्वेश्चन में दिया जा रहा है। तो एक राउंड येलो हेट्रोजाइगस है, उसको आपको क्या करना है, सेल्फ पॉलिनेशन करना है। तो मैं इसकी सेल्फ क्रॉसिंग कर देता हूं। जब मैं इसको सेल्फ क्रॉस्ड करूंगा तो मुझे बताना है कि round green offsprings, round green offsprings जो आपको मिलेंगी उनका जीनोटाइप क्या क्या हो सकता है। यानी कि जो भी आपको इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के सेल्फ पॉलिनेशन से राउंड ग्रीन ऑफ स्प्रिंग्स मिलेंगी, फिनोटिपिकली बताया जा रहा है राउंड ग्रीन, तो उनके जीनोटाइप क्या-क्या हो सकते हैं, ये आपके क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है। आपका राइट आंसर क्या है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आपने अभी तक अपना राइट आंसर मुझे दे दिया होगा। अगर आपने अपना राइट आंसर वही दिया है जो मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं तो ये बहुत ज्यादा अच्छी बात है, मतलब कि आपसे ये क्वेश्चन डेफिनेटली बन चुका है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो बहुत सिंपल है। अगर मैं किसी भी हेट्रोजाइगस इंडिविजुअल को डाईहाइब्रिड क्रॉस में सेल्फ पॉलिनेटेड करता हूं तो एफ टू जनरेशन में मुझे राउंड ग्रीन जो इंडिविजुअल मिलेंगे उनका जीनोटाइप क्या हो सकता है। तो ग्रीन एक रेसेसिव ट्रेट है, हम सभी जानते हैं ग्रीन एक रेसेसिव ट्रेट है, और किसी भी रेसेसिव ट्रेट को एक्सप्रेस किया जा सकता है ओनली केवल और केवल होमोजाइगोसली। तो मैं यहां पर लिख सकता हूं स्मॉल वाई स्मॉल वाई, यानी कि डेफिनेटली इस अलील का जो पेयर होगा वो होमोजाइगस रेसेसिव ही होगा। लेकिन राउंड एक डोमिनेंट ट्रेट है, हम सभी जानते हैं, और डोमिनेंट ट्रेट जो होता है वो दो तरीके से एक्सप्रेस हो सकता है, एक तो हेट्रोजाइगोसली भी और दूसरा होमोजाइगोसली भी। तो अल्टीमेटली यहां पर हमें दो डिफरेंट जीनोटाइप ऑब्टेन हो सकते हैं जिनको हम फिनोटिपिकली राउंड ग्रीन कह सकते हैं एफ टू जनरेशन में। अब मैं ऑप्शंस के अकॉर्डिंगली देखता हूं कि किस ऑप्शन में यही आंसर लिखा हुआ है। तो आप जब ध्यान से देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में exactly heterozygous for first character यानी कि round and homozygous for green, and second यहां पर जीनोटाइप बन सकता है homozygous dominant for first character यानी round and again homozygous recessive for green. तो यहां पर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन डी, और आपका अगर यही आंसर है तो एग्जैक्टली आपने इस क्वेश्चन को बिल्कुल सही सॉल्व किया है। अगला क्वेश्चन है in a typical Mendelian cross. फिर से एक बार मेंडेलियन क्रॉस की बात की जा रही है जिसमें कि डाई हाई, जो कि एक डाई हाइब्रिड क्रॉस होगा, और उसमें बोला जा रहा है कि one parent is homozygous for both dominant trait and another parent is homozygous for both recessive trait, यानी कि बिल्कुल मेंडेलियन क्रॉस हो रहा है जिसमें दोनों पेरेंट होमोजाइगस कंडीशन या ट्रू ब्रीड लाइन मेंटेन कर रहे हैं। अब आपसे इस क्वेश्चन में आगे क्या बोला जा रहा है, in the F two generation both parental combination and recombination appear, definitely the phenotypic ratio of parental combination and recombination is. तो चार ऑप्शन यहां पर दिए गए, ten is to six, second option है twelve is to four, third option है nine is to seven and D option यहां पर दिया गया है फिफ्टीन इज टू वन। तो आपको अपना राइट आंसर जो है वो मुझे जल्दी से चैट बॉक्स पर लिखकर बताना है। अगर आपका राइट आंसर जो आप दे रहे हैं अगर वो एग्जैक्टली इस क्वेश्चन का राइट आंसर है तो ये क्वेश्चन बहुत कठिन नहीं है, आपसे डेफिनेटली इस क्वेश्चन का राइट आंसर आना बहुत जरूरी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए अब मैं आपको ये बता देता हूं सॉल्व करके। आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है जिसमें बोला जा रहा है कि एक मेंडेलियन टिपिकल डाईहाइब्रिड क्रॉस को हम बना लेते हैं कुछ इस तरीके से, जिसमें हमेशा आपको जो एफ वन हेट्रोजाइगस मिलेगा <coughs> वो लॉ ऑफ डोमिनेंस को फॉलो करेगा, नो डाउट। और इससे जब आप एफ टू जनरेशन ऑब्टेन करेंगे सेल्फिंग से, इसकी जब आप क्या करेंगे सेल्फिंग, तो उससे आपको क्या मिलेगी एफ टू जनरेशन। तो आपसे पूछा जा रहा है कि इसमें पेरेंटल फिनोटाइप रखने वाले जो ऑफस्प्रिंग्स होंगे एंड जो रिकॉम्बिनेंट फिनोटाइप रखने वाले ऑफस्प्रिंग्स होंगे उनका आपको रेशियो बताना है क्या होगा। तो हम सभी जानते हैं कि जब कोई भी मेंडेलियन टिपिकल डाईहाइब्रिड क्रॉस होता है तो एफ वन हेट्रोजाइगस की सेल्फिंग से एफ टू जनरेशन में फिनोटाइपिक रेशियो हमें नाइन थ्री थ्री वन हमेशा मिलता है। और नाइन थ्री थ्री वन में से हम सभी जानते हैं कि नाइन प्लस वन हमें पेरेंटल फिनोटाइप मिलते हैं, यानी कि round yellow and wrinkled green, जबकि थ्री प्लस थ्री हमें हमेशा रिकॉम्बिनेंट फिनोटाइप मिलते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है जब ये टॉपिक पढ़ाया था, यानी कि राउंड ग्रीन रिंकल्ड येलो। तो अगर मैं पेरेंटल इज टू रिकॉम्बिनेंट का कॉम्बिनेशन निकालूं तो मैं लिख सकता हूं टेन इज टू सिक्स, तो nine plus one is equal ten and three, three plus three is equal six, तो टेन इज टू सिक्स यहां पर मैं पेरेंटल और रिकॉम्बिनेंट प्रोजेनीज के फिनोटाइप का रेशियो यहां पर लिख सकता हूं। तो आपके ऑप्शंस में ऑप्शन ए जो है वो एग्जैक्टली सही आंसर है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन ए टेन इज टू सिक्स। और ये आप हमेशा याद रखिए, आपको सॉल्व करने में कोई टाइम नहीं लगना चाहिए, क्योंकि आपको हमेशा पता होना चाहिए कि किसी भी मेंडेलियन डाईहाइब्रिड क्रॉस में एफ टू जनरेशन में पेरेंट और रिकॉम्बिनेंट प्रोजेनीज का जो रेशियो होता है वो हमेशा टेन इज टू सिक्स होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके पास एक मिनट का टाइम है, आपको ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ना है। Test cross of dihybrid ratio is one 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 one, ये क्या प्रूफ करता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अगर किसी डाई हाइब्रिड क्रॉस का टेस्ट रेशियो जो है वो वन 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 आ रहा है तो वो क्या प्रूफ करेगा? तो इसको सॉल्व करना बहुत ईजी है। टेस्ट क्रॉस में अगर हम बात करें तो डाई हाइब्रिड टेस्ट क्रॉस का मतलब होगा कि अगर मैं किसी ऐसे जीनोटाइप के प्रोजेनी का क्रॉस रेसेसिव पेरेंट से करा दूं तो इसको मैं टेस्ट क्रॉस बोलूंगा डाई हाइब्रिड क्रॉस में, और उसमें आप हमेशा जो रिजल्ट ऑब्टेन करेंगे उसमें आप फिनोटाइप का जो रेशियो आपको मिलेगा वो वन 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 होगा। और आप देखेंगे वन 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 जो फिनोटाइपिक रेशियो आपको मिलेगा इस टेस्ट क्रॉस में, उसमें आपको चार डिफरेंट फिनोटाइप की प्रोजेनीज या और चार डिफरेंट जीनोटाइप भी कह सकता हूं प्रोजेनीज जो हैं वो प्रोड्यूस होंगी। तो अल्टीमेटली इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए मैं आपको बता देता हूं। F one hybrid produces four different progeny, तो एग्जैक्टली ये सही लिखा हुआ है, यानी कि जो एफ वन हेट्रोजाइगस होगा जब उसका टेस्ट क्रॉस करेंगे, यानी कि आप रेसेसिव पेरेंट के साथ उसका क्रॉस करेंगे तो आपको चार डिफरेंट फिनोटाइप की प्रोजेनीज ऑब्टेन होंगी। जैसे कि एक ऐसी प्रोजेनी आपको मिलेगी जो राउंड येलो होगी, एक ऐसी प्रोजेनी आपको मिलेगी जो राउंड ग्रीन होगी, एक ऐसी मिलेगी जो रिंकल्ड येलो होगी, सॉरी रिंकल्ड येलो होगी, और एक ऐसी प्रोजेनी आपको मिलेगी जो रिंकल्ड ग्रीन होगी। तो आपको चार डिफरेंट फिनोटाइप की प्रोजेनीज हमेशा मिलेंगी जब आप टेस्ट क्रॉस करेंगे किसी एफ वन हेट्रोजाइगस का किसी डाई हाइब्रिड क्रॉस के। तो पहला ऑप्शन यहां पर एग्जैक्टली सही है, पर बाकी ऑप्शंस को हम एक बार चेक कर लेते हैं। F one hybrid is homozygous, तो ये पॉसिबल नहीं है। मेंडेलियन टिपिकल डाई हाइब्रिड क्रॉस में हमेशा एफ वन हेट्रोजाइगस होता है, तो एफ वन यहां पर होमोजाइगस नहीं होगा, और अगर वो होगा तो उस कंडीशन में आपको वन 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 का रेशियो नहीं मिलेगा, बल्कि आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट सभी की सभी प्रोजेनीज जो हैं वो डोमिनेंट फिनोटाइप की मिलेंगी। तो ये ऑप्शन यहां पर एग्जैक्टली गलत है। तीसरा ऑप्शन कह रहा है two different progeny are produced by P one, यानी कि पेरेंट वन, तो two different type of progenies are produced by P one, तो ये तो एग्जैक्टली गलत आंसर है यहां पर। एंड चौथा ऑप्शन है नन ऑफ दीज, तो ये भी यहां पर नहीं हो सकता। एग्जैक्टली इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि जब भी आप किसी एफ वन हेट्रोजाइगस का टेस्ट क्रॉस करेंगे तो वो heterozygous individual for both character, जो दो कैरेक्टर के लिए हेट्रोजाइगस है वो चार डिफरेंट टाइप्स के गैमीट को प्रोड्यूस करेगा, और उसके चार डिफरेंट गैमीट्स का जब क्रॉस रेसेसिव गैमीट्स के साथ होगा या रेसेसिव पेरेंट के गैमीट के साथ होगा तो चार डिफरेंट फिनोटाइप की आपको प्रोजेनीज मिलेंगी। तो एग्जैक्टली वन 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 जो होता है रेशियो वो ये प्रूव करता है कि एफ वन इंडिविजुअल हेट्रोजाइगस है, और उससे हमें चार डिफरेंट फिनोटाइप की प्रोजेनीज मिलती हैं जिनका कॉम्पोजिशन twenty five percent, twenty five percent, twenty five percent and twenty five percent होता है। तो लास्ट क्वेश्चन है if in a pea plant, फिर से एक क्वेश्चन है जो पी प्लांट के ऊपर से यहां पर आप देख सकते हैं। In a pea plant the factors for controlling seed coat colour and shape of seed, तो यहां पर आपसे साफ साफ बोला जा रहा है कि एक कोई क्रोमोसोम है या एक पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम है, आपकी इच्छा है आप जो भी लिखना चाहें।
और इस एक पेयर क्रोमोसोम पर दो डिफरेंट कैरेक्टर के जीन प्रेजेंट हैं, यानी कि एक ऐसा जीन प्रेजेंट है जो रिस्पॉन्सिबल है सीड के कोट कलर के लिए, सीड के कोट कलर के लिए। तो मान लीजिए ये वाला जीन यहां पर सीड कोट कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है और दूसरा जीन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है यहां पर शेप ऑफ सीड के लिए। तो मैं यहां पर लिख लेता हूं शेप ऑफ सीड। तो ये क्वेश्चन की डिमांड थी, जो क्वेश्चन बता रहा था कि दो डिफरेंट कैरेक्टर के लिए जीन जो है वो किसी एक क्रोमोसोम पर, सेम क्रोमोसोम पर प्रेजेंट हैं। अब वो कह रहे हैं कि वो जीन्स जो हैं वो आपस में एक दूसरे से बहुत ज़्यादा समीप, यानी कि बहुत ज़्यादा क्लोज प्रेजेंट हैं, बहुत ज़्यादा पास-पास हैं। अब ऐसी कंडीशन में आप अज्यूम कीजिए कि अगर किसी एक क्रोमोसोम पर दो जीन बहुत पास-पास प्रेजेंट होंगे शेप ऑफ सीड के लिए and colour of seed coat के लिए, तो उस कंडीशन में अगर आप क्रॉस्ड करते हैं, डाई हाइब्रिड एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं, तो आपको बताना है कि अगर ये सिचुएशन सच में मेंडल फेस करते तो उस कंडीशन में मेंडल इनमें से जो ऑप्शंस दिए गए उनमें से किस पर्टिकुलर प्रिंसिपल को, किस पर्टिकुलर आइडिया को प्रपोज्ड नहीं कर सकते थे। तो डेफिनेटली यहां पर क्वेश्चन में हम बता सकते हैं कि अगर दो gene for example A and B बहुत पास-पास प्रेजेंट हैं, यानी इनके बीच का डिस्टेंस जो है वो बहुत ज्यादा कम है, यानी कि ये क्लोजली एक दूसरे के पास-पास बहुत क्लोजली लिंक्ड हैं, एक दूसरे के पास-पास प्रेजेंट हैं, तो उस कंडीशन में इन जीन्स का इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट नहीं हो सकता। और हम सभी जानते हैं कि इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का मतलब क्या होता है कि एक जो जीन का पेयर हो सकता है यानी कि कैपिटल ए स्मॉल ए, और दूसरा जीन का जो पेयर हो सकता है कैपिटल बी स्मॉल बी, उनके बीच में जो इंडिपेंडेंटली सेग्रीगेशन होता है that is the law of independent assortment, जिसमें दो नॉन एलीलिक जीन आपस में एक दूसरे से सेग्रीगेट होते हैं। पर अगर वो जीन पास-पास प्रेजेंट होंगे एट द सेम क्रोमोसोम तो उनका इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट नहीं हो पाएगा, और इस कंडीशन की वजह से जो प्रोजेनी होगी वो पेरेंटल गैमीट्स जो है वो ज्यादा बनाएगी और रिकॉम्बिनेंट गैमीट बहुत कम बनाएगी। अगर जीन्स बहुत ज्यादा टाइटली लिंक हैं, बहुत ज्यादा पास-पास प्रेजेंट हैं, तो ऐसा भी देखने को मिल सकता है कि 100% जो प्रोजेनी है वो गैमीट्स पेरेंटल ही बनाएगी, और इसका सीधा इफेक्ट आपको एफ टू जनरेशन में देखने को मिलेगा, तब जबकि पेरेंटल फ्रीक्वेंसी आपको ज्यादा मिलेंगी और रिकॉम्बिनेंट फ्रीक्वेंसी आपको बहुत कम मिलेंगी। तो ये चीज सीधी-सीधी है लिंकेज। तो ये क्वेश्चन लिंकेज पर बेस्ड है, और जब भी लिंकेज का केस बनता है तो अफेक्टेड क्या होता है? अफेक्टेड होती है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा That is the option B, independent assortment. तो आई होप आपने सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर दिए होंगे। मैं आपके आंसर्स को चेक करूंगा एंड अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के सॉल्यूशन में लगता है कि आपको अभी और भी ज़्यादा समझने की ज़रूरत है तो आप मुझे बिना किसी संकोच के, बिना हेजिटेशन के कमेंट बॉक्स पर अपना डाउट लिखकर भेज सकते हैं। डेफिनेटली मैं आपके डाउट को रिप्लाई करूंगा, उसका राइट आंसर जो भी हो सकता होगा मैं आपको जरूर दूंगा। थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।